आखिर company shares क्यों issue करती है, कौन होते हैं ये shareholders, कौन होते हैं promoters, कौन होते हैं ये directors So my dear friends, मैं आपको यहां पे quickly बताता हूँ, कि companies जो की बड़े-बड़े projects लेके आती हैं, इन projects के लिए लगता है बहुत सारा पैसा, और ये बहुत सारा पैसा सिर्फ कुछ लोग मिलके जमान नहीं कर सकते हैं, company बनाने वाले जो लोग होते हैं, उनको कहा जाता है promoters, लेकिन सि अपनी के projects को पूरा करने के लिए company जाती है general public के पास, मतलब आपके और मेरी तरह आम जनता के पास, और आम जनता से कहती है कि आप अगर हमारी company में निवेश करना चाहते हैं, तो आप हमारे company के shares खरीच सकते हैं, वो बन जाते है shareholders, ये जो shareholders होते हैं, ये shareholders, promoters भी हो सकते है और इन shareholders में से कुछ लोगों का चयन किया जाता है, चुने जाते हैं, जो company की day to day routine को चलाते हैं, company के decision making लेते हैं, उनको कहा जाता है directors, so this is how the company works, through promoters, shareholders and directors.